नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है, उसका टाइटल है आज़ाद कश्मीर, मतलब सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर जिसे हम POJK कहते हैं, want to be part of India, Pakistani public shocking reaction. अच्छा जी, चलिए देखते हैं भाई, ये तो गजब मामला हो जाएगा इस सवाल पर। तो देखिए पाकिस्तान की जनता क्या कहती है।
यूपी के सीएम ने एक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा है कि आज़ाद कश्मीर जो है वो इंडिया के साथ इल्हाक करना चाह रहा है, पाकिस्तान जो है वो आज़ाद
ये भाई साहब अक्सर वीडियो में आते रहते हैं, ये लगता है वही लिबर्टी चौक में रहते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, ये वही है ना, ये अक्सर वीडियो में आते हैं।
कश्मीर को डिज़र्व नहीं करता क्योंकि बैंकरप्ट पाकिस्तान रोटी के लिए लड़ रहा है, मर रहा है, तो आज़ाद कश्मीर को इंडिया के साथ इल्हाक कर लेना चाहिए, इंडिया के साथ मिल लेना चाहिए। क्या कहेंगे आप?
आ, मैं इसके ऊपर होनेस्ट रिव्यू दूंगा, कोई मैं किसी का साथ नहीं दूंगा। मैं बेशक मैं पाकिस्तानी हूँ। होनेस्ट रिव्यू ये है कि हम पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर को वाकई हम डिज़र्व नहीं करते, ठीक है। जैसे हमारे मुल्क के हालात हैं, जैसे हमारे मुसलमान हो चुके हैं, ये सिर्फ पॉलिटिक्स की बात नहीं है, पॉलिटिक्स से नीचे भी हमारे मुसलमान जैसे हो चुके हैं ना। मैं इसको बेशक इंटरनेशनली अपने मुसलमानों के लिए बात कर रहा हूँ, लेकिन अफसोस है, दिल में दुख है कि जैसे हम मुसलमानों को होना चाहिए था वैसे नहीं है। तो बेसिकली हम आज़ाद कश्मीर को डिज़र्व नहीं करते और हमारे पॉलिटिक्स तो वैसे ही अपने जायदादों के लिए लड़ रहे हैं, सवाए इमरान खान के। उसके अलावा तो बाकी सारे आपके सामने ही है कि इस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है, आपके सामने पीडीएम क्या कर रही है, सारे जो है सारी दुनिया पाकिस्तान जो है वो इमरान खान के साथ जो है वो क्या जुल्म और सितम कर रही है। तो पाकिस्तान तो आ, हो चुका है डिफ़ॉल्ट, तो बाकी ये इंटरनेशनली ऐलान ना करें वो अलग बात है। तो वैसे हम डिज़र्व नहीं करते, ये इंडिया ही डिज़र्व करता है। मेरे ख्याल से उनको ही दे देना चाहिए कि शायद वो आ, आ, उनको दे दिया जाए तो वो उसके लिए कुछ बेहतर सोच सकें।
आप जम्मू कश्मीर देख लें कि इंडिया किस तरह से जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट कर रहा है और जम्मू कश्मीर श्रीनगर में जिस तरह उन्होंने कामयाबी के साथ जी ट्वेंटी की मीटिंग करवाई है वो सब आपके सामने।
इंडिया आ, हर तरफ से कामयाब हो रहा है। अगर उसने जी ट्वेंटी की वहाँ पे करवाई है मीटिंग तो वो ऑफ कोर्स उसमें कामयाबी हुआ होगा। तो आ, मेरा बेसिकली पॉइंट यही है कि हम इसको डिज़र्व नहीं करते और उनको दे देना चाहिए, क्योंकि मैं तो वैसे ही आ, जो है मोदी का फ़ैन हूँ, क्योंकि वो आ, चाय वाले से एक इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करना ज़िंदगी में, ये बहुत बड़ी मोटिवेशन है उसके इंडियंस के लिए भी और बेशक हमारे लिए भी। बेशक वो हिंदू है, लेकिन हम जो मेहनत करने वाला इंसान है हमें उसकी कदर करनी चाहिए। तो I think so कि अगर वो इतना काबिल इंसान है कि एक चाय वाले से कहाँ पर पहुँच सकता है, तो वो किसी भी कंट्री को वो एक अच्छे मुकाम पे लेके जा सकता है।
अगर एक आम शहरी, जैसे कि आपने कहा कि हम आज़ाद कश्मीर डिज़र्व नहीं करते, आप ये बात समझ सकते हैं, तो हमारे सियासतदानों को ये बात क्यों समझ नहीं आ रही? क्यों पचहत्तर सालों से हमने कश्मीर को एक मसला बनाया हुआ है, एक मुद्दा बनाया हुआ है, जिसकी वजह से इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर नहीं हो पा रहे?
आ, सब भूल चुके हैं ना कि असल में हम हैं कौन, ठीक है। ये ज़मीन के खुदा बने हुए हैं, ठीक है। इन्होंने क़यामत का अल्लाह को फेस नहीं करना या अपने नबी को फेस नहीं करना, ये भूल चुके हुए हैं। इनके लिए यही दुनिया, यही जन्नत है।
इससे आगे मुझे यकीन नहीं है वैसे कि ये आगे बख्शे जाएंगे, जहाँ तक मेरा यकीन है, क्योंकि अल्लाह पाक कहता है कि मैं हकूकुल्लाह माफ़ कर दूंगा, हकूकुल इबाद नहीं माफ़ करूँगा। तो ये हकूकुल इबाद का मसला है, ठीक है। ये जितने भी यहाँ पे मुसलमान हैं ये उनका हक खा रहे हैं और ये हकूक हकूकुल इबाद का मसला है, तो ये आगे बख्शे नहीं जाएंगे। तो इनको ये सोच आ ही नहीं सकती, क्योंकि इनके पचहत्तर साल से फ्रॉड कर रहे हैं। अब ये कैसे कि ईमानदार शख्स को आने देंगे और वो इनके सारे चट्ठा किट्ठा खोल दिया हुआ पहले ही, और अब मज़ीद आके इनको जेलों में डाले तो उनकी क्या इज़्ज़त रह जाएगी। तो ज़ाहिर बात है इसीलिए सब इकट्ठे हुए हुए हैं। तो वो कश्मीर के बारे में कैसे सोचते सोच सकते हैं जिनकी सारी जो है जायदादें सारी बाहर हैं। और हमारे लिए सबसे अफसोसनाक बात यह है कि हमारा जितने भी जनरल हैं वो रिटायर होकर बाहर ट्रांसफ़र हो जाते हैं।
आपको पता है आज़ाद कश्मीर के लोग पाकिस्तानियों से कितनी नफ़रत करते हैं। वो कहते हैं कि आप हमारे नाम पर इतना पैसा खा रहे हैं, आप हमारे नाम पर सियासत कर रहे हैं, हमारे लिए आप लोग कर क्या रहे हैं?
मैं इसके लिए मोदी साहब को कहूँगा कि जैसे मैंने अभी कहा कि हम इसको डिज़र्व नहीं करते, आप इस बेशक आज़ाद कश्मीर को ले लें, लेकिन जो पाकिस्तानी है, जो मुसलमान हैं, उनके लिए कुछ अच्छे अच्छे हकूक़ जो हैं वो उनको दिलवाए जाएँ, तो ताकि वो अपनी ज़िंदगी आसान आसानी से गुजारें और इबादत कर सकें, उनको किसी चीज़ में मुश्किलात ना हो, जुल्म ना हो, हकूक़ इबाद का जो है वो मायदा ख़राब ना हो। तो इस चीज़ को बेहतर करें तो हमें तो कोई इशू नहीं है।
आपको लगता है कि पाकिस्तान इतनी आसानी से आज़ाद कश्मीर को इंडिया के साथ जाने देगा?
आ, हम जाने दे रहे हैं, क्योंकि जो पाकिस्तान का ये हाल कह रहे हैं वो आज़ाद कश्मीर के बारे में क्या करेंगे। शुक्र है आज़ाद कश्मीर थोड़ा साइड पे ही है, वो पाकिस्तान में आ, बिल्कुल इन नहीं है, तो नहीं तो वो तो उसको भी ना छोड़ते।
सर, हमने आज़ाद कश्मीर को छोड़ा क्या, उसका सारा बजट तो हम खा जाते हैं। उनके आप सीएम देखें, प्राइम मिनिस्टर देखें, किस तरह से रोते हैं कि जी हमें तो हमारा पूरा बजट नहीं दिया जाता।
तो ये खुदा बने हुए हैं, इनके पेट भर नहीं रहे, पता नहीं क्या आ, इन खास मोले की गोलियां खाते हैं, इनके खाने पेट ही नहीं भरते, इनके पैसा खिला दो इनको, जो मर्जी खिला दो, ये पता नहीं क्या कौन सा इनके पास जादुई चीज़ें हैं जो खाते हैं, सारा कुछ हज़म कर जाते हैं, पता भी नहीं चलता।
यूपी के सीएम योगी साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, उन्होंने कहा है कि आज़ाद कश्मीर जो है वो इंडिया के साथ मिलना चाह रहा है। क्या कहेंगे आप उनके इस बयान पर?
पहले तो मैं ये कहूँगा कि जो भी स्टेट होती है ना, उसके जो लोग होते हैं, जो स्टेट के वासी होते हैं, वासी कह लें, जो भी कह लें, उसके रहने वाले कह लें, जब वो कुछ भी ऐलान करते हैं ना कि हमने फ़लानी स्टेट के साथ अपने आप को जो है ना वो मैशअप करना है या हमने उनके साथ जो है ना वो मिलना है, जैसे कि अब आज़ाद कश्मीर की जो रियासत है, रियासत के जो वासी हैं, उसके लोग जो हैं जो वहाँ वहाँ पे रहते हैं, उनका मोस्टली यही स्टेटमेंट होता है कि हमने जो है वो पाकिस्तान के साथ जो है ना अपना मुल्क जो है ना वो मैशअप करना है, जैसे रियासत स्वात हुआ था, ठीक है, वो तो एक अलग कहानी थी। रियासत स्वात के बादशाह ने जो है वो रियासत स्वात को पाकिस्तान को तोहफ़े में दे दिया था, तो वो तो खैर उस स्वात का जो नवाब था उसको आप बादशाह कह लें, नवाब कह लें, जो भी उनका सरबराह था। तो इसी तरह से अब फ़र्क ये है कि अब
देखिए, वो दे दिया तो वो पाकिस्तान का हो गया जी, ठीक है, स्वात जो है वो पाकिस्तान का हो गया, लेकिन जो इधर के मालिक थे महाराजा हरि सिंह, वो उन्होंने भारत को दे दिया, ये मंजूर नहीं है जी हमें।
सवात वाले नवाब ने भी सेम काम किया, वो मंजूर हो गया, लेकिन नहीं, हरी सिंह ने सेम काम किया, नहीं जी हमें मंजूर नहीं है जी, वो तो हमारा है। सोचिए कितना बड़ा दोगलापन है, कितना बड़ा डबल स्टैंडर्ड है।
जो कश्मीर है उसकी कहानी थोड़ी सी अलग है। उसका जो नवाब था कश्मीर का, उसका जो सरबराह था, उसका स्टेटमेंट ये नहीं था, लेकिन जो रियासत थी ना वहाँ की, जो रियासत के लोग थे, उनका स्टेटमेंट ये था कि हमने इन फ्यूचर जो है ना वो पाकिस्तान के साथ हम मैशअप करना चाहते हैं, क्योंकि मोस्टली तादाद वहाँ पे मुसलमानों की है।
अच्छा।
तो मुसलमानों ने यही सोचा कि मतलब पाकिस्तान भी जो है वो एक मुस्लिम कंट्री है, तो इंडिया से बेहतर यही है कि हम मुसलमानों के साथ और मुसलमानों की कंट्री के साथ मैशअप करें, ताकि हम पे जो कानून जो नाफिज़ हो वो इस्लामी कानून नाफिज़ हो सके। तो ये सारी कहानी है।
सर ये तो आपने कोई हमें पुरानी कहानी सुना दी, लेकिन अगर अभी हम प्रेजेंट की बात करें तो प्रेजेंट में जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, बेशक हम एक मुसलमान कंट्री हैं, लेकिन यहाँ की इकॉनमी सूरत हाल देखें, उन्होंने कहा है कि यहाँ पर लोग जो हैं रोटी के लिए मर रहे हैं, पाकिस्तान बैंक करप्ट हो चुका है, इसलिए आज़ाद कश्मीर इंडिया के साथ मिलना चाहता है। और ये बात आज़ाद कश्मीर के लोग ख़ुद भी कह चुके हैं, उनके एक्टिविस्ट भी कह रहे हैं। तो आप क्या कहेंगे, क्या कश्मीर इंडिया के साथ मिल जाना चाहिए?
देखें जी, कश्मीर को तो इंडिया के साथ मिलना चाहिए ऑब्वियसली, ठीक है, लेकिन कश्मीर की एक अलग पहचान है, उनका एक अलग झंडा है, उनका एक अलग तराना है, ठीक है। तो कश्मीर को जो है अगर लोग वहाँ के कहते हैं तो फिर मिलना चाहिए, लेकिन अगर मिल के भी वो फिर उनके कानून भी ज़ाहिरी बात है उनके मुताबिक होंगे, उनकी करेंसी भी उनकी चल रही है, फ्लैग भी उनका चल रहा है, कोई भी ऐसा नहीं है कि मतलब कि वो अगर हमारे साथ मिल भी जाते हैं तो अपने फ्लैग को वो रद्द कर देंगे या उसको आग लगा देंगे, ठीक है। वो अपने फ्लैग को रखेंगे और अपनी रियासत की और अपने रियासत की जो अपना रिवायात होती हैं वो उसको बरकरार रखेंगे। और दूसरी बात यह है कि अगर इंडिया वाले ये समझते हैं कि पाकिस्तान में लोग भूखे नंगे हैं ना, तो ये उनकी बहुत बड़ी भूल है, ठीक है।
अच्छा,
अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह का शुक्र है कि अपने पाकिस्तान में जिस मर्ज़ी शहर में चले जाएँ, वेल बिल्डअप सिटीज़ हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई ऐसा वो नहीं है कि यहाँ पे लोग
तो हमारे सियासतदान मांगते क्यों फिर रहे हैं, हर मुल्क के सामने हाथ क्यों फैलाते फिर रहे हैं, हमारे लोग आटे की लाइनों में लग लग के मर क्यों रहे हैं?
देखें, ये इस तरह की चीज़ें जो है ना वो हर मुल्क में होती हैं।
अच्छा।
इंडिया में अगर आप देखें तो यहाँ से डबल होती होंगी वहाँ पे, ठीक है ना। ये रोने धोने जो है ना वो हर मुल्क के चलते रहते हैं। ये अगर ये रोने धोने ना ना होते तो कोई मुल्क ना चलता। अगर रोने धोने चल रहे हैं तो दूसरी साइड पे अगर आप देखें तो वहाँ पे अच्छे काम भी बड़े चल रहे हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ लोग रो रहे हैं या नंगे हैं फुंगे हैं। अगर आप
आप कैसी बातें कर रहे हैं, आप इंडिया से कंपेयर कर रहे हैं, कंपैरिजन ही नहीं आज। आपको पता है कि इंडिया की एक कंपनी, उस जैसी सौ से ज्यादा हजारों कंपनीज हैं, एक कंपनी उसका जो टर्नओवर है वह पूरे पाकिस्तान के जीडीपी से ज्यादा है। आपको अंदाजा है आप क्या बोल रहे हो? सिर्फ टाटा ग्रुप की बात कर लूं ना तो टाटा ग्रुप पूरे पाकिस्तान को खरीद लेगा और उस पर अत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ेगा उसके बैंक बैलेंस पर।
और आप कहते हो कि जी बड़ा अच्छा बिल्डअप है, शहर बड़े अच्छे हैं, बड़े, अरे तो कर क्या रहे हो? 400 बिलियन की इकोनॉमी है आपकी डॉलर्स की, कहाँ हो आप? हमारे यहाँ 400 बिलियन वाली कंपनी पता नहीं कितनी सारी है, आप कंपेयर कर रहे हो पूरा देश और इधर हमारी एक कंपनी और इस जैसी और भी कई कंपनीज हैं।
इंडिया की हिस्ट्री उठा के देखें तो आपको पता लगेगा कि इंडिया में कितने लोग नंग और भूख से मर रहे हैं, ठीक है।
लेकिन अगर हम प्रेजेंट की बात करें ना तो इंडिया ने गुर्बत पे बड़ा काबू पा लिया है, आपको ये बात पता है?
हम्म, अब देखें जी इंडिया की तादाद भी कितनी ज़्यादा हो गई है। चाइना के साथ वो लोग जो है ना वो चाइना से आगे जाने लगे हैं पॉपुलेशन में।
लेकिन सर बड़ी तादाद को संभालना भी बहुत बड़ा काम है जो इंडिया करके दिखा रहा है।
हाँ वैसे ये बात है कि हमें ये बात माननी पड़ेगी कि इंडिया में काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो उनके पीएम्स, सीएम्स ये सारे लेके आते हैं, ठीक है। उनकी पॉपुलेशन के हवाले से अगर देखा जाए तो उनकी पॉपुलेशन भी काफ़ी बड़ी है, लेकिन ये बात मानते हैं हम भी कि उनके जो पीएम्स हैं वो वाकई उनके लिए काफ़ी अच्छा काम करते हैं, काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं जिनसे वहाँ पे बेरोज़गारी की जो शरह है वो कम होती जा रही है।
जम्मू कश्मीर आप देख लें कितनी कामयाबी के साथ उन्होंने तीन दिन जम्मू कश्मीर में जी ट्वेंटी की मीटिंग करवाई है। पूरी दुनिया हक्की बक्की रह गई है, पाकिस्तान अभी तक जो है वो इस बात पर अफसोस कर रहा है।
देखें जी पाकिस्तान तो किसी बात पे अफसोस नहीं करता, ठीक है, और ना हमें किसी बात पे कभी अफसोस करना चाहिए, ठीक है।
अच्छा, आपके बिलावल भुट्टो जरदारी हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं वो अभी तक परेशान बैठे हुए हैं कि इंडिया ने किस तरह जी ट्वेंटी की मीटिंग करवा ली जम्मू कश्मीर में। पूरी दुनिया में ये बात रजिस्टर होगी कि जम्मू कश्मीर इंडिया से बिलोंग करता है और आप कह रहे हैं कि हम परेशान नहीं हैं। आपके फॉरेन मिनिस्टर क्या कह रहे हैं, आपके पीएम क्या कह रहे हैं, आप लगता है खबरें नहीं सुनते।
देखें जी मैं ख़बरें तो सुनता हूँ, ख़बरों में भी मैं इंगेज रहता हूँ। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अभी इंडिया का दौरा भी किया था, उन्होंने कैसे उसके साथ ट्रीट किया था जो अभी ख़बरें आई थी, ठीक है।
बिल्कुल।
बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये भी नहीं है, ठीक है, जो हमारी मुखालफत होती है वो अलहदा होती है, लेकिन हम अपने जो सीएम्स होते हैं, पीएम्स होते हैं, हम उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है।
हम्म,
और हम कतन ये बर्दाश्त नहीं करते कि हमारे सीएम्स या पीएम्स की कोई डिसरिस्पेक्ट करे। और दूसरी बात ये है कि हम किसी बात पे भी अफसोस नहीं करते, अगर उन्होंने ये मीटिंग की है तो हम उनसे अच्छी कोई और मीटिंग कर लेंगे, ठीक है।
कौन सी मसलन?
जो भी होता है, मतलब अब आ, आ, जो है यूएन में काफ़ी
जी एक हजार एक सौ इक्यावन वाली मीटिंग, जी एक हजार एक सौ इक्यावन एक ग्रुप है, उसमें शायद पाकिस्तान है, उसकी मीटिंग हो जाएगी वहां पर।
चीज़ें ऐसी हैं जो कि डिस्कस करने वाली हैं, ठीक है।
ठीक है।
और उस उन चीज़ों को अगर हम डिस्कस करते हैं तो हम इस चीज़ को भी ओवरकम कर लेंगे। और इसके ऊपर
आपको लगता है कि दुनिया हमारी किसी बात को, हमारे किसी बयान को सीरियस लेती है?
दुनिया नहीं लेती है, मगर सोशल मीडिया के थ्रू उनको लेना पड़ता है, ठीक है।
अच्छा,
तो ये हर कंट्री के लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह से मतलब अपने जो व्यूज़ होते हैं सोशल मीडिया के ऊपर किस तरह से लेके आते हैं। और ये सोशल मीडिया बड़ी अच्छी एक पावरफुल चीज़ है जो कि दुनिया में फिर आपको प्रूफ करवाती है।
खैर हम कश्मीर पे थे, कहाँ से कहाँ निकल गए। ये बताएं कश्मीर के इस वक्त जो हालात हैं आज़ाद कश्मीर के और जम्मू कश्मीर में आप डेवलपमेंट देखें, आपको क्या लगता है कश्मीर कौन डिज़र्व करता है?
देखें जी, जब आज़ाद कश्मीर में अगर मैं आपको बताऊं तो हालात बड़े बेहतर हैं, ठीक है।
हम्म।
मैं जाता रहता हूँ, मेरे दोस्त भी जाते रहते हैं, मेरे दोस्तों के काफ़ी रिश्तेदार वहाँ पे रहते हैं, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है लेकिन मैं जाता रहता हूँ। मैंने ख़ुद भी अगर देखा, मैं अगर एनालिसिस करूँ तो मैंने वहाँ के हालात देखे तो आज़ाद कश्मीर के बड़े बेहतरीन हालात हैं। हम ये
चलिए भाई, आपको लगता है कि बड़े बेहतरीन हालात हैं, तो मैं वहीं के कुछ लोगों की बातें आपको सुनवाता हूं, और वो बातें ऐसे नहीं कि चुपके से आके मोबाइल पर बना के कर दी। इस्लामाबाद में जाकर माइक पर वो क्या कह रहे हैं ये जरा सुनिए, और आप जो भाई साहब इंटरव्यू दे रही हैं सुन लें, तो इसके बाद फिर से आप एक वीडियो बनाएं इस पर। सुनिए,
उस वक्त से डरो, उस वक्त से डरो कि जब लोग दिल्ली को कॉल करेंगे कि आके हमारी हिफाजत करो, फिर क्या करोगे? हम तो चाहते हैं कहीं इज्जत से एग्जिट कर लो, कहीं बाइज्जत तरीके से अपना किनारा कशी कर लो और हमारे हमारे हाल पे छोड़ दो। हमारे वसाइल पे अगर हमें इख्तियार मिल जाए, हमें आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, कोई सब्सिडी नहीं चाहिए, कोई मुफाद नहीं चाहिए आपसे, बल्कि हमें कोई बाई रोड रिश्ता भी नहीं चाहिए। भाई ये रिश्ता तो कब से बंद किया हुआ इसने। मैं एक बड़ी खतरनाक बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, माजरत के साथ। मैं इस्लामाबाद की अशराफिया को खबरदार कर रहा हूँ, बखुदा ख्वाहिश की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं खुदा की कसम करके कहता हूँ, अपनी किसी ख्वाहिश की बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन आजाद कश्मीर में अब ये आवाजें बुलंद होना शुरू हो गई हैं कि इस्लामाबाद के बजाय हमें दिल्ली को आवाज देनी चाहिए। खुदा की कसम लोग इसमें सोच रहे हैं।
सुन लिया आपने? इंडियन आर्मी को बुलाने वाले हैं वो सेफ्टी के लिए, वहां पर सिक्योरिटी के लिए, और ये इस्लामाबाद में हुआ, जाके सर्च कर लीजिएगा। और आप कहते हैं कि जी बड़े अच्छे हालात में, बड़े अच्छे हालात में, तो इनको ये कहने की जरूरत क्यों पड़ गई? वो भी इस्लामाबाद आकर खुलेआम बीच सड़क पर बिना डरे बिना किसी खौफ के क्यों कहा इन्होंने? तो रहिए आप वो शुतुरमुर्ग हैं जिन्होंने रेत में अपनी गर्दन गाड़ रखी है और आपको लगता है कि दुनिया एकदम सुरक्षित है, मैं एकदम सुरक्षित हूं, जबकि ऊपर बम गिर रहे हैं और आप कभी भी समझ रहे हैं ना।
नहीं कहेंगे कि वहाँ पे बड़े बुरे हालात चल रहे हैं या लोग रो रहे हैं, नहीं, बहुत खूबसूरत हालात हैं वहाँ पे। ये सिर्फ ख़बरें हैं, न्यूज़ हैं जो कि आपको फेक फॉल्स न्यूज़ बताई जाती हैं कि जी वहाँ पे हालात ख़राब हो गए लोग, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जम्मू
अगर वहाँ के लोग खुद कहें कि हम लोगों के पास बड़ी बेरोज़गारी है, हमारे पास यहाँ पर खाने के लिए रोटी नहीं है, तो क्या हम ये भी कहेंगे कि वहाँ के लोग झूठ बोल रहे हैं?
देखें, वेल डेवलप्ड सिटीज़ में भी आप पाकिस्तान में आ जाओ, इंडिया में आ जाए, तो वहाँ पे भी लोग कहते हैं कि जी हमारे पास बेरोज़गारी है, हालांकि वो कोई ना कोई काम कर रहे होते हैं, ठीक है।
तो ये लोगों की अपना सेंस ऑफ ह्यूमर है कि वो अपने आप को किस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं दुनिया के आगे कि हम जी बेरोज़गार हैं, हालांकि
सेंस ऑफ ह्यूमर है। अरे भाई, इतनी तगड़ी, इतनी गंभीर, इतनी जबरदस्त टॉपिक जो है छेड़ा गया है, उस पर बात हो रही है और आप करें कि सेंस ऑफ ह्यूमर है।
काम हर बंदा करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है।
यानी कि आज़ाद कश्मीर में कोई मसला नहीं है, वो एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर में लोग खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वहाँ का माहौल भी अच्छा है और ऐसी कोई जो है ना वो घबराने वाली बात नहीं कि जी आज़ाद कश्मीर जो है वो लोग वहाँ पे रो रहे हैं या हुकूमत पाकिस्तान जो है वो उनको संभालने में या उनके हकूक़ राइट्स उनको दिलाने में नाकाम है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ बातें हैं, फॉल्स न्यूज़ हैं और इन न्यूज़ को जो है वो बंद किया जाए।
आपका नाम?
अब्दुल्ला।
अब्दुल्ला, यूपी के सीएम ने एक स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा है कि आज़ाद कश्मीर इंडिया के साथ मिलना चाहता है, क्या कहेंगे आप इस उनकी स्टेटमेंट पर?
देखें, कश्मीर एक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में एक ऐसा मसला है जो शुरू से इंटरनेशनल मीडिया पे उठाया जा रहा है, ठीक है ना, और इंटरनेशनल मीडिया पे और यूएन में भी इस पे काफ़ी डिबेट भी होती है, ठीक है ना, और शुरू से अभी तक ये मसला हल नहीं हो सका, ठीक है। तो हम प्रीवियस सालों में देखा देखें तो पहले तो उधर काफ़ी था कि जंग का वो आलम है, ठीक है, जंग हो कश्मीर की भी उधर इंडिया की भी आर्मी उधर इंडिया की आ, मेरा ख्याल तकरीबन एक लाख तीस हज़ार कोई आर्मी उधर है, डेढ़ लाख इंडिया की आर्मी है, तो पाकिस्तान की भी आर्मी उधर है, ठीक है। लेकिन डिफरेंस ये है कि इंडिया है जो वो उधर कंट्रीब्यूट कर रहा है, ठीक है। इंडिया का चौदह सौ मिलियन आई थिंक चौदह सौ चार सौ बिलियन उनका बजट था कुछ, ठीक है ना, कश्मीर के लिए, और पाकिस्तान का कोई तीन तीन चार सौ मिलियन था, ठीक है ना। वो उनके बजट के सामने पाकिस्तान ने जो बजट कश्मीर के लिए अनाउंस किया वो बिल्कुल थोड़ा सा, ठीक है ना।
ये चौदह बिलियन, फोर्टीन बिलियन डॉलर्स का बजट जो है वो जम्मू कश्मीर के लिए है और आपको टोटल आईएमएफ से जो आपका पैकेज मिलने वाला है, टोटल जो डील है उसमें से एक हिस्सा 1.2 बिलियन डॉलर्स के लिए आप नाक रगड़ रहे नहीं मिल रहा है, वो 7 बिलियन डॉलर्स की है। तो आप पूरे पाकिस्तान के लिए जितना रिलीफ पैकेज चाहते हो ना, उससे डबल हमने सिर्फ जम्मू कश्मीर को दिया है। कंपैरिजन ऐसे किया जाता है, समझिए।
और दूसरा वो डेवलपमेंट कर रहे हैं, आईटी सेंटर्स बना रहे हैं कश्मीर में, ठीक है ना। और अभी जो रेलवे ट्रैक उन्होंने बिछाया चनाब ब्रिज वाला, ठीक है ना, वो वर्ल्ड का हाईएस्ट ब्रिज है, ठीक है ना, जो वो इंडिया उधर बना रहे हैं, ठीक है। उधर योगा सेंटर्स बना रहे हैं, वहाँ स्कूलिंग सिस्टम वो कर रहे हैं, बना रहे हैं, ठीक है ना। और उसके बाद वो उधर बच्चों को जो डिफरेंट ट्रेनिंग्स प्रोग्राम है वो दे रहे हैं, यूथ को एजुकेशन दे रहे हैं, ठीक है ना। और और सिंपल सी बात है, उन लोगों को जहाँ से मफाद नज़र आएगा वहाँ जाएंगे, ठीक है ना। वो उन लोगों को इंडिया की तरफ से मफाद मिल रहा है, अब उधर रोड बन रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो रहा है, वो इंडिया की तरफ से हो रहा है, ठीक है ना, पाकिस्तान की तरफ से कुछ नहीं।
ऐसा ही है।
पाकिस्तान अपना इतना बुरे हालात में है कि आईएमएफ के पास जाना पड़ा है बार बार, आईएमएफ रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, ये उनका है, काफ़ी शराइत हैं, न्यूक्लियर पे भी हैं, जो भी हैं, ठीक है, वाट एवर। पाकिस्तान अपना नहीं वो देख पा रहा सिस्टम अच्छे से, ठीक है ना। अपने इतनी कॉम्प्लिकेशंस हैं पाकिस्तान के अंदर, तो पाकिस्तान कश्मीर को कैसे लुक आफ्टर करेगा, ठीक है।
आप मुझे ये बताएं कि कश्मीर कौन डिज़र्व करता है आपके अकॉर्डिंगली?
देखें, इंडिया बेशक डेवलपमेंट कर रहा है, उधर बहुत कुछ कर रहा है, ठीक है ना, लेकिन जो चीज़ पाकिस्तान की है वो तो पाकिस्तान की है ना। अगर आप उधर इन्वेस्टमेंट कर लें, इसका ये मतलब तो नहीं है ना ये आपकी होगी, ठीक है ना।
तो भाई साहब वो पाकिस्तान का कश्मीर कब से हो गया, ये बताइए। आपके पास क्या प्रूफ है इस बात का कि कश्मीर पाकिस्तान का था? अरे कुछ पढ़ लो भाई, जिसके ना कागज आपके पास, जिसका कुछ आपके पास नहीं, आप कह रहे हो कोई चीज हमारी है। आप जिस घर में रहते हो उस घर के कागज अगर मेरे पास हैं और आप कहो कि जी नहीं वो तो मेरा है, मेरा है, कैसे हो सकता है? आप प्रूफ ही नहीं कर पाओगे। तो जम्मू कश्मीर के महाराजा, जो जम्मू कश्मीर जिनकी रियासत थी, उन्होंने भारत के साथ अग्रीमेंट किया, वो भारत में शामिल हुए, रिपब्लिक ऑफ इंडिया में शामिल हुए। ऐसे ही नहीं हम कहते हैं कि जम्मू कश्मीर हमारा है, उसके कागज हैं हमारे पास।
जो भी किया आपने, इन्वेस्टमेंट की है, दुबई से इन्वेस्टमेंट आई है, जी ट्वेंटी सबमिट करा रहे हैं आप, कुछ पेड़ भी पड़ गई है, ठीक है ना। आपने इन्वेस्टमेंट की है, बहुत अच्छा काम किया है, ठीक है। उधर पहले चाइना ने मना किया, सऊदीया ने मना किया, शाम ने मना किया, ईरान ने मना किया, सब ने मना कर दिया, ठीक है।
अच्छा। हम्म।
क्या औकात रह गई इंडिया की इतनी इन्वेस्ट।
इंडिया तो कहते हैं हमें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, उनके आने ना आने से चाइना कोई नुकसान है, हमें कोई नुकसान ही नहीं है।
चलिए मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ, जितनी हम इंडिया के साथ हमारी है ना, उससे ज़्यादा बदतमीज़ी इंडिया के साथ चाइना करता है, ठीक है ना, तिब्बत पे, लद्दाख में, ठीक है ना, और भी काफ़ी इंटरनेशनली जो जितने भी प्लेटफार्म है, यूएन है, ठीक है ना, जहाँ चाइना इंडिया ने ऐसे जा खड़े होना, चाइना ने ऐसे उनके सामने आ खड़े हो जाना। इंडिया क्या कर सकता है? इंडिया कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है ना। इंडिया की जो रोड्स पे गाड़ियों को शीशे साफ़ करने के लिए स्प्रे है ना, वो भी चाइना से आती है, ठीक है ना।
हम्म।
अगर इंडिया एक दिन के लिए चाइना से ट्रेड बंद कर देना तो इंडिया की आवाम रोड पे आ जाए सारी, ठीक है ना, ठीक है ना, क्योंकि इंडिया की ट्रेड सारी चाइना से है, ठीक है ना।
अच्छा।
इंडिया चाइना से नहीं बिगाड़ सकता। चाइना इतनी बड़ी बड़ी स्टेटमेंट दे देता है, अभी जो स्टेटमेंट दी है कश्मीर पे कि लाइक हम नहीं जाएंगे, ठीक है ना, जो मकबूजा इलाका है वहाँ इस तरह की कॉन्फ्रेंस नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना।
हम्म।
और इंडिया के बाद में भी यही आता है कि हम चाइना से अपने ताल्लुकात अच्छे करने की कोशिश करें।
लेकिन वो कश्मीर जिसको हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं, जो पाकिस्तान के पास है, वो लोग तो खुद कह रहे हैं कि हमें इंडिया के साथ इल्हाक करना है क्योंकि यहाँ पर हमारे खाने के लिए रोटी नहीं है।
लाइक वही तो मैं आपको कह रहा हूँ, पाकिस्तान के अपने हालात इतने बुरे हैं, ये जो इकोनॉमिकल सिचुएशन है पाकिस्तान की, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है पाकिस्तान में, ठीक है ना। और अदारों का जो अंदर है, अदारे नहीं हैं मजबूत पाकिस्तान के, कुछ अदारे बहुत मजबूत हैं, कुछ मजबूत नहीं हैं, ठीक है ना। तो उसकी वजह से पॉलिटिकली अनस्टेबिलिटी पाकिस्तान में, उसकी वजह से पाकिस्तान अपने जो सेंटर्स हैं उनको ठीक से लुक आफ्टर नहीं कर पा रहा, ठीक है ना। अपन अब पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ हैं, मदर यूनिवर्सिटी है पंजाब यूनिवर्सिटी है लाहौर में, ठीक है ना, और भी काफ़ी यूनिवर्सिटी हैं, छः छः महीने हो गए, साल साल हो गया, उधर वाइस चांसलर नहीं है, ऑटो पे यूनिवर्सिटीज़ चल रही हैं, ठीक है ना। गवर्नमेंट के पॉलिटिशियंस के अपने इतने मसले चल रहे हैं कि वो जो पाकिस्तान के अदारे हैं छोटे educational, वहाँ वाइस चांसलर नहीं लगा पा रहे। अगर एजुकेशन नहीं ठीक तरह से मिलेगी तो हम कैसे ग्रो करेंगे।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय। उम्मीद है आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में।
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया और आखिर वाले भाई साहब की बात आपने सुन ली। इनको ज़रा अल्प ज्ञान है, कम ज्ञान है। चाइना, इंडिया, ये पाकिस्तान, आपको ज़रा भी ज्ञान नहीं है। अगर इतना ही करना था तो पूरे जी ट्वेंटी के मीटिंग का बहिष्कार कर देता ना चाइना, क्यों नहीं किया उसने? वो आपकी तरह मूर्ख नहीं है। <laughs> और हमें पता था कि ये होगा। और आप कह रहे हो चपेट लगा। ये बताओ कि आपके साथ आपने बीस बंदों को अपने साथ बुलाया, उनमें से सोलह आपके साथ हैं और चार बंदे अलग हो गए हैं, तो चपेट किसको लगेगी? वो चार वाले को लगेगी कि सोलह वाले को लगेगी? अभी भी समझ में नहीं आई बात आपको। खैर कोई बात नहीं। देखिए, अगर बयान दिए जा रहे हैं पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लिए तो कुछ सोच समझ कर दिए जा रहे हैं। मैं अक्सर अपने वीडियोस में ये बात कहता हूं कि देखिए, हमारा काम हम पाकिस्तान की तरह नहीं करना चाहते कि जी कश्मीर पर कब्जा करना है जी चलो अटैक कर दो, कब्जा कर लिया, आ, चलो जी बलूचिस्तान पर कब्जा करना है, चलो जी अटैक कर दिया, कब्जा कर लिया। हमें कब्जा नहीं करना है, हमें रीयूनाइट करना है। और रीयूनाइट तभी होंगे पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लोग जब वो खुद चाहेंगे कि हमें इंडिया से मिलना है। और हमारी सारी प्लानिंग यही है, वहीं के लोग आपके खिलाफ उठ खड़े होंगे और खड़े हो रहे हैं। मैं इसके तो कई सबूत दे चुका हूं। पहले ऐसी आवाजें नहीं आती थी, अब पिछले अगर आपने आठ दस सालों में गौर किया होगा तो अब ये आवाजें पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर से आ रही हैं। ये थोड़ा स्लो प्रोसेस है, बहुत ज्यादा स्लो प्रोसेस है, लेकिन ये तगड़ा प्रोसेस है। जब वहां पे एक क्या कहें कि आबादी का एक बड़ा हिस्सा जब ये सोच लेगा कि हमें इंडिया के साथ मिलना है तो कोई पाकिस्तानी फौज, कोई पाकिस्तान रोक नहीं पाएंगे उनको मिलने से। और यही करना है हमें, नहीं तो कब्जा करना होगा तो, तो दो मिनट का काम है भाई। अटैक करो, कब्जा कर लो, देखते रहेंगे यार, तुम्हारे पास भी न्यूक्लियर, हमारे पास भी न्यूक्लियर, देखा जाएगा बा। तो हम वो नहीं चाहते, वो कब्जे वाली नीति हमारी नहीं है कि कब्जा करना है, हमें तो वापस करना है, अपनी जमीन वापस लेनी है और वापस रीयूनाइट करनी है। वो रीयूनाइट खुद होंगे। हमें जमीन भी चाहिए और हमें वहां के लोग भी चाहिए। आपको वहां के लोगों से मतलब नहीं, आपको वहां के दरियाओं से मतलब है, आपको वहां के जंगलों से मतलब है, आपको वहां से जो मिनरल्स हैं उनसे मतलब है। अगर आपको कश्मीर के लोगों का इतना ख्याल होता तो आप वहां पर डेवलपमेंट करते, आप वहां पे अस्पताल बनाते, आप वहां पे सड़कें बनाते। ये तो आपने किया नहीं, इसीलिए वहां के लोग नाराज हैं। सुनिए,
आज तक आजाद कश्मीर के लोगों ने बिना कुछ कहे कुछ सोचे आज तक पाकिस्तान के साथ दिया, हर चीज में हर मैदान में पाकिस्तान पाकिस्तान किया। हम लोगों को क्या मिला? आजाद कश्मीर में तो आधे से ज्यादा लोग पाकिस्तान के हॉस्पिटल में पहुंचते रहे, रास्ते में मर जाते। कश्मीर से पाकिस्तान तक आने के लिए पांच घंटे आठ घंटे का सफर तय करके एक एयरपोर्ट पे जाना पड़ता है। आज अगर कश्मीर के लोग नहीं बोलेंगे, तुम लोग क्या कहते हो कि हम लोग पूरी जिंदगी क्या सिर्फ जय माता की पाकिस्तान करते रहे, पाकिस्तान पाकिस्तान करते रहे, तुम लोगों के तलवे चाटते रहे। नाइनटी नाइनटी परसेंट मार्क्स लेने के बावजूद पाकिस्तान में खुआर होते, मेडिकल कॉलेजेस में उनको दाखिले नहीं मिलते, उनके लिए सीट्स कम है। हमने कभी कुछ नहीं बोला।
तो अब ये धीरे धीरे नाराजगी बढ़ रही है क्योंकि उनको असल बात समझ में आ गई है कि पाकिस्तान उनके साथ क्या कर रहा है। और यकीन मानिए आने वाले चार साल, पांच साल, दस साल आप देखिएगा ये आवाजें और ज्यादा बड़ी संख्या में बढ़ जाएंगी और उसके बाद फिर वो रोके नहीं रुकेंगे। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।